हेलो my YouTube family, तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपके blackheads Whiteheads होते क्यों हैं। ये चीज़ जानना आपको काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, बिकॉज काफ़ी लोगों को क्या होता है कि एक बार क्रीम्स जेल वगैरह यूज़ कर लेते हैं बट उसके बाद फिर से उनके blackheads Whiteheads होने लग जाते हैं। तो एक्चुअल में ये होते क्यों हैं और इसको सही कैसे किया जाएगा, मतलब वो चीज़ कैसे सही की जाएगी ताकि ये अगेन से ना हो। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो blackheads होने के काफ़ी सारे रीज़न रहते हैं। काफ़ी लोगों को जैसे कि समर्स में ये चीज़ ज़्यादा देखने को मिलती है, वो भी समझाऊंगा समर में ये चीज़ क्यों होती है। मेनली आपके पोर्स क्लोग्ड हो जाने के कारण आपको blackheads देखने को मिल जाते हैं, पोर्स ब्लॉक हो जाने के कारण आपको blackheads देखने को मिलते हैं, पोर्स के जो भी जो ये रोम छिंदर आपके रहते हैं वो बंद हो जाने के कारण आपको blackheads देखने को मिलते हैं। तीनों लैंग्वेज में मैंने आपको समझा दिया, इस वजह से ब्लॉक, क्लोग्ड और रोम छिंदर वगैरह जो भी बोला जाता है वो बंद होने के कारण आपको यहाँ पे blackheads Whiteheads देखने को मिल जाते हैं और एक्ने तक देखने को मिल जाते हैं। तो ये मेनली रहता है कि आपके ना यहाँ पे स्किन पे पोर्स रहते हैं। अगर मैं क्लोजली दिखाऊं तो ये देखो छोटे छोटे पोर्स हैं यहाँ पे, ठीक है, इस वजह से पोर्स रहते हैं, यहाँ पे भी पोर्स रहते हैं, इधर भी पोर्स वगैरह रहते हैं। अब ये पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं, इसके कारण आपको blackheads Whiteheads acne वगैरह देखने को मिल जाते हैं। ये चीज़ डीपली इसलिए समझा रहा हूँ बिकॉज काफ़ी है ना टीनेजर्स रहते हैं जिनको इस चीज़ की नॉलेज नहीं रहती, और बहुत से लोग ऐसे जिनको इस चीज़ की नॉलेज है, अभी काफ़ी अच्छे से नॉलेज आ गई है लोगों को। तो आप देखो ये पोर्स ब्लॉक होते क्यों हैं। पोर्स ब्लॉक होने के काफ़ी सारे रीज़न रहते हैं। वैसे मेन रीज़न रहते हैं अगर आपकी oily skin है तो oily skin पे सबसे ज़्यादा पोर्स क्लोग्ड होते हैं। अगर आप फालतू के प्रोडक्ट्स भी यूज़ करते हो तो भी आपके पोर्स क्लोग्ड हो जाते हैं, जो आपकी स्किन पे सूट नहीं करते, या कुछ मॉइस्चराइजर भी आप यूज़ कर लेते हो उसके कारण भी आपके पोर्स क्लोग्ड हो सकते हैं। अब देखो सबसे पहले oily skin के पोर्स क्लोग्ड होते हैं, क्यों होते हैं? या तो आप काफ़ी ज़्यादा डर्ट में रहते हो, डस्ट में रहते हो, एक तो ये रीज़न होता है। जैसे कि आपके पहले तो स्किन पे बहुत ज़्यादा ऑयल आ गया, ऑटोमेटिकली स्किन ही प्रोड्यूस करती है, इतना ज़्यादा सीबम वगैरह प्रोड्यूस करती है। अब क्या आप बाहर जाओगे तो बहुत ज़्यादा डर्ट अट्रैक्ट होती है, आपके फेस पे डस्ट अट्रैक्ट होती है, या पिलो पे भी सर रख के सो रहे हो उस पर भी डस्ट डर्ट वगैरह है तो भी आपके पोर्स क्लोग्ड हो सकते हैं, ये चीज़ देखने को मिल जाती है। अब जैसे कि आपकी oily skin है, एक तो डर्ट डस्ट बता दिया, ठीक है। सेकंड आप अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन नहीं करते, इसके कारण आपके पोर्स क्लोग्ड हो जाते हैं। आपकी स्किन से अच्छे से डर्ट वगैरह रिमूव करके नहीं सोते और मॉर्निंग में उठते हो तब भी आप इसको अच्छे से क्लीन नहीं करते, इसके कारण आपके पोर्स क्लोग्ड होने लग जाते हैं। डर्ट होगी एक क्लीन ना करना और एक ऑयल का पड़े रहना आपके फेस पे, ये चीज़ सबसे ज़्यादा खराब करती है। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि ओवर वॉशिंग करोगे, जैसे कि फेस को चार चार पाँच पाँच बार धोगे, थोड़ा सा भी ऑयल आता है तो आप इसको वॉश करने लग जाओगे, इससे और ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस होता है। तो इसलिए इन बातों का भी आपको साथ में ध्यान रखना चाहिए। अब आपकी स्किन पे जैसे कि पोर्स क्लोग्ड होने के और रहते हैं, जैसे कि डेड स्किन वगैरह इकट्ठी होना आपकी स्किन पे, कभी अपनी स्किन को एक्सफोलिएट नहीं किया, जो ऊपर की स्किन रहती है थोड़ी थोड़ी काली पड़ जाती है टाइम के साथ में, डेड सेल्स इकट्ठे हो जाते हैं, जिसके कारण आपको एक्ने blackheads Whiteheads देखने को मिल जाते हैं। अब एक्सफोलिएट के लिए काफ़ी लोग सोचेंगे कि हम स्क्रब यूज़ कर ले, स्क्रब आपकी स्किन पे हार्श काम करती है एक तरीके से, ठीक है, आपकी स्किन को इरिटेट कर सकती है, इसलिए आपको स्क्रब यूज़ नहीं करनी चाहिए। आपको यूज़ करना है तो सैलिसिलिक एसिड वाला कोई फेस वॉश या ग्लाइकोलिक एसिड वाला फेस वॉश अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए यूज़ कर सकते हो। सैलिसिलिक एसिड वाला तो जैसे कि आपके ऑयल को भी कंट्रोल करता है, तो ये चीज़ मैंने आपको काफ़ी बार वीडियो में बोली है इस चीज़ के बारे में। अब पोस्ट क्लोड का एक डेड स्किन भी बता दी मैंने आपको, ठीक है, ये रीज़न भी रहता है। अब जैसे काफ़ी लोग क्या ट्रैवल करते हैं, जैसे नानी के पास जाना है या कहीं भी जाना है, ट्रेन से जाते हैं। मैं पर्सनली ये चीज़ एक्सपीरियंस कर चुका हूँ। मैं नानी के पास गया तो क्या ट्रेन से जा रहे थे, ठीक है। ट्रेन से जाने में क्या रहता है, नॉर्मल जनरल डब्बे में ही बैठे थे, कुछ पास में दो घंटे का, डेढ़ दो घंटे का रास्ता है। तो इसमें क्या होता है कि आपके ना डर्ट बहुत ज़्यादा आती है, कुछ मिट्टी वगैरह बहुत उड़ती है। अपने यहाँ है तो है नहीं ऐसे कि बिल्कुल क्लीन एरिया है, तो मिट्टी वगैरह बहुत ज़्यादा उड़ती है। चाहे आप ट्रेन के कितना भी बंद कर लो, ठीक है, कोई ना कोई दरवाज़ा खुला रहता है या कोई खिड़की खुली रखता है, तो इसके कारण क्या है बहुत ज़्यादा मिट्टी उड़ रही होती है। तो इसके कारण क्या है तब आपको मेनली एक्ने देखने को मिल जाते हैं अगर आप अपने फेस को उस टाइम पे कवर करके नहीं जा रहे। तो इसलिए आपको क्या कवर करके भी रखना है फेस को। ये चीज़ हर जगह अप्लाई होती है। आप बाइक से जा रहे हो, ठीक है, तब भी आपको कवर करना है। कार वगैरह वाले ना करना, उनके लिए तो बहुत बढ़िया है, पर मेरी तरह जो है उनके पास कार नहीं होगी तो वो कवर करके जाओ, ठीक है। बाइक पे भी जा रहे हो तो मैं भी मेनली कवर करके जाता हूँ, ठीक है। और आपको क्या है कि जैसे स्कूटी कहीं इससे भी जा रहे हो तो आपको कवर करके जाना है। हेलमेट लगा के जाओगे तो और अच्छी बात है, बिकॉज हेलमेट में भी मिट्टी वगैरह नहीं पड़ती। अगर मिरर को ऊपर रखोगे तब मिट्टी वगैरह डस्ट वगैरह अंदर आएगी, तो इसलिए इन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। यही चीज़ मेनली आपकी स्किन पे आकर पड़ी रहती है, फिर आपके पोर्स क्लोग्ड होने लग जाते हैं। अब देखो थोड़ा सा मैंने आपको ये चीज़ क्लियर कर दी। अब थोड़ा सा ये भी बता दूं कि मान लो ये चीज़ पोर है बिल्कुल अच्छे से, ठीक है, ये पोर बना हुआ है, आपकी स्किन का पोर है, वो तो बिल्कुल छोटे छोटे रहते हैं, ये बहुत बड़ा पोर है, उसमें तो एक धूल का जैसे कि जाकर भी लग गया ना, ठीक है, उसने भी आपके पोर्स को ब्लॉक कर देना है। तो ये चीज़ यहाँ पे रहती है। इसके अंदर से क्या सीबम निकलता रहता है चारों साइड से, इस वजह से, ठीक है, आपकी स्किन ऑयल को प्रोड्यूस करती रहती है। अब मान लो यहाँ पे मैं कोई ना कोई चीज़ आके पड़ जाती है, ठीक है, अच्छे से यहाँ पे रोक देगी, इस पोर को ब्लॉक कर देगी। अब क्या मैं उसको क्लीन भी नहीं कर रहा, वो मिट्टी तो हटेगी नहीं। अब मैंने क्लीन नहीं किया तो वो पोर ब्लॉक हो जाएगा, पोर ब्लॉक हो गया तो वहाँ पे क्या वो ऑयल जो रहता है ना वो अंदर ही रह जाएगा। अब वो ऑयल क्या है गंदगी धीरे धीरे बनाने लग जाएगा। वैसे तो वो ऑयल सही था आपकी स्किन को मॉइस्चर करने के लिए, बट वो वहाँ पे पड़ा रह जाएगा, आपने क्लीन नहीं किया या पोर ब्लॉक हो गया तो वो क्या धीरे धीरे एक्ने में या वहाँ पे आपको रेडनेस वगैरह सी देखने को मिल जाएगी, या हो सकता है blackhead या वाइट हेड बन जाए वहाँ पे, ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। ऐसे पोर क्लोग्ड होता है, इस वजह से आपको समझ आ गया होगा कि पोर का क्या सीन रहता है। अब मान लो ये पोर क्लोग हो गया, ठीक है, अब ये क्या है कि आप खींच के तो निकालने से रहे, कुछ लोग क्या करते हैं blackheads बन गए तो दबाते हैं इसको, दोनों साइड से दबाएंगे तो वो पिच करके बाहर निकल आएगा, इस वजह से रहता है। ये एक्ने को फोड़ेंगे तो वो भी इस वजह से गंदगी सारी बाहर निकल आएगी, इस वजह से रहता है। बट वो हार्म करती है आपकी स्किन को। वहाँ पे क्या है आपके जैसे कि डार्क स्पॉट्स, स्कार्स वगैरह ये चीज़ देखने को मिल सकती है। आपको ऐसी गलती कभी नहीं करनी।
अब इसको क्या एक्सफोलिएट के लिए कोई जेल क्रीम लगाओगे, फेस वॉश लगाओगे, वो क्या इसको धीरे धीरे ड्राई या यहाँ से जो भी ऊपर की स्किन है उसको उतारता जाएगा पपड़ी बना बना के धीरे धीरे। इससे क्या आपके blackheads धीरे धीरे पिंपल में कन्वर्ट होकर ड्राई होकर बाहर आने लग जाएंगे, मतलब पूरी गंदगी उस पिंपल में आ जाएगी, वो ड्राई हो जाएगी और वहाँ से चला जाएगा। तो ये चीज़ सबसे बेस्ट रहती है। और फिर वो आपका पोर अनक्लोग्ड हो जाएगा, वहाँ से अगेन से सीबम आने लग जाएगा, वो अच्छे से मतलब आपकी स्किन फ्रेश फील करने लग जाएगी। ये चीज़ रहती है। अब अगर आप ये चीज़ समझ गए अच्छे से तो आपको समझ आ गया होगा कि एक तो डर्ट वगैरह हमें अपने फेस पे नहीं आने देनी, ठीक है। ऑयल एक बहुत अच्छे से हमें मतलब क्लियर करके रखना है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ऑयल आ रहा है और हम डर्ट में जा रहे हैं और आकर भी वॉश नहीं कर रहे। जैसे कि जिम जा रहे हो आप या कोई प्लेयर हो तो खेलते हो, उसके कारण भी उस टाइम पे भी अगर आप डर्ट वगैरह में खेलते हो आकर के वॉश नहीं करते तब भी आपके पोर्स क्लोग्ड हो सकते हैं। अब एक चीज़ आपको समझ आ गई कि ऑयल भी रीज़न है आपके फेस पे पोर्स क्लोग्ड होने का। तो अब इस ऑयल को कैसे रोका जाएगा? तो देखो आपको है ना ऑयली जंक फूड हो गया, ये स्वीट्स वगैरह ज़्यादा नहीं खानी इस टाइम पे। समर्स में आपको ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, मुझे पर्सनली देखने को मिलती है। मैं कितनी ज़्यादा केयर कर लूँ फिर भी blackheads आने लग जाते हैं या एक्ने होने लग जाते हैं। तो आपको क्या है, एक तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, आपकी बॉडी हाइड्रेट रहे, जो भी है अच्छे से इंटरनली क्लीन होती रहे। अगर आप ज़्यादा जंक फूड वगैरह ये सब खा रहे हो तो फिर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा ऑयल आएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ऐसा खाना भी नहीं है आपको और साथ में ऊपर से भी केयर करनी है, तब जाकर आप अपनी स्किन को बहुत हद तक बचा पाओगे, नहीं तो आपके blackheads Whiteheads होने ही होने हैं। पोर्स क्लोग्ड होने का ये भी रीज़न रहता है कि अगर आप कोई प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे हो उसमें जैसे कि मॉइस्चराइजिंग फैक्टर ज़्यादा है, जैसे कि जो ड्राई स्किन के लिए प्रोडक्ट रहते हैं वो oily skin वाले यूज़ करेंगे तो भी आपके पोर्स क्लोग्ड होंगे, बिकॉज आपको अपनी स्किन से ऑयल हटाना है और वो आपकी स्किन को हाइड्रेट करने का काम कर रही हैं। कुछ ऐसी चीज़ें उनमें जो आपके पोर्स क्लोग्ड कर रही हैं। मार्केट में मिलने वाले ऐसे फेस वॉश काफ़ी हैं जो ऑयल को तो रिमूव कर देते हैं बट आपके पोर्स को डीपली क्लीन नहीं करते या एक्सफोलिएट का काम नहीं करते, तो जिससे क्या blackheads देखने को मिल जाते हैं। आपकी स्किन तो क्लियर लगती है आपको बट blackheads होते रहते हैं आपकी स्किन पे। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। मॉइस्चराइजर ऐसे यूज़ करते हैं, oily skin के लिए जेल बेस्ड मॉइस्चराइजर आते हैं, अगर आपको यूज़ भी करने हैं तो आप उठा के निविया का कोई उठा कर लगा रहे हो, जैसे ये ब्लू कलर की डब्बी आती है तो वो बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग रहती है, वो आपकी स्किन को डार्क भी दिखाती है। तो ऐसे लगा लगा कर जाओगे तो आपकी स्किन डार्क ही दिखनी है। तो प्लीज़ इन बातों का ध्यान रखो, ऐसे प्रोडक्ट भी आपको यूज़ नहीं करने। और काफ़ी बार होम रेमेडीज़ के चक्कर में भी आपके पोर्स क्लोग्ड होने लग जाते हैं, तो प्लीज़ इन बातों का ध्यान रखा करो। एक बार आप सोचते हो कि मेरी स्किन क्लियर लग रही है ये होम रेमेडी यूज़ करने के बाद, बट आपके धीरे धीरे एक्ने होने लग जाते हैं, पोर्स क्लोग्ड होने लग जाते हैं, तो इसका मतलब है वो होम रेमेडी आप पे सही नहीं है, ठीक है, सही से वर्क नहीं कर रही। इस वजह से मेरे साथ काफ़ी लोग ऐड भी हैं इंस्टा पे, जैसे कि कई बार तो फोटोज़ खींच खींच के लगाएंगे कि मैंने ये फेस मास्क यूज़ कर लिया, एक आधे दिन उनकी फ़िल्टर के बिना फोटो आई तो मैंने देखा काफ़ी सारे blackheads भी हो रहे थे। तो वैसे स्किन क्लियर रहती है बट blackheads वगैरह Whiteheads भी हो जाते हैं, कुछ पोर्स वगैरह क्लोग्ड हो जाते हैं। काफ़ी लोग मेडिसिन की साइड इसलिए नहीं जाते कॉज उनको लगता है कि ये हार्म करती है, हमने एक बार यूज़ कर ली ख़राब करेंगी, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं रहता। अगर आपकी स्किन पे कोई प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन आपको करना ही होगा, उसके लिए तो एक बार यूज़ करनी होगी, देन आप छोड़ना चाहो छोड़ भी सकते हो। बहुत से लोग क्या क्रीम्स जेल ये सब यूज़ कर लेते हैं, उसके बाद भी उनको acne blackheads whiteheads देखने को मिल जाते हैं। इसलिए मैंने ये वीडियो की ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। अगेन से आपके blackheads होने के यही रीज़न रहते हैं। आप एक बार तो यूज़ कर लोगे, फिर से वो गलतियां करोगे तो फिर से आपके पोर्स क्लोग्ड होंगे, फिर से blackheads, acne, whiteheads देखने को मिलेंगे। इसलिए ऐसी गलतियां मत किया करो। ऐसी गलती करोगे तो blackheads होने ही होने हैं, ठीक है। मैंने आपको क्लियर कर दिया कि इस रीज़न के कारण blackheads होते हैं। स्किन को अच्छे से क्लीन करना है, एक्सफोलिएट भी करना है कभी कभी, या डेली भी, जैसे सैलिसिलिक एसिड वाले फेस वॉश यूज़ करोगे वो ऑयल को भी कंट्रोल करता है और आपकी स्किन को एक्सफोलिएट भी करता है। अब blackheads को रिमूव कैसे करें वो अलग वीडियो में आपको बताऊंगा। ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है और ज़्यादा बताता जाऊंगा तो और लंबी हो जाएगी। तो ये नॉर्मली मैंने आपको समझा दिया आपके पोर्स कैसे क्लोज्ड होते हैं, उनको अनक्लोज्ड कैसे किया जाता है वो अलग वीडियो में आएगा। वैसे अनक्लोज्ड करने का मैंने बताया था, ऐसे दबा देते हैं, तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी जिसके कारण आपके blackheads दबकर इस वजह से बाहर निकलेंगे, ओपन पोर्स भी रह सकते हैं, स्कार्स भी हो सकते हैं, डार्क स्पॉट्स भी हो सकते हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई queries रहती है तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।